हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। स्वागत है एक बार फिर से आपका एक नए वीडियो में, जिसमें हम आपको बताने जा रहे हैं कि ये देखिए जुकनी होती है, इसको chappankaddu भी बोलते हैं। इसको आप कैसे गमले में लगा सकते हैं, इसका हम पूरा वीडियो आपको दिखाने वाले हैं और शुरू से अंत तक पूरा अपडेट के साथ आपको दिखाएंगे जब तक कि फ्रूटिंग नहीं हो जाती। तो दोस्तों, juchhini जो होती है या chappankaddu जो होता है बहुत ही हेल्दी होता है। ये वैसे तो इसकी खेती खेत में की जाती है और लेकिन आप गमले में भी इसको आसानी से उगा सकते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। यह जो रक्त शुगर होती है उसको कम करता है, यानी यह जो शुगर के पेशेंट होते हैं उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। और यह हार्ट को बहुत ही अच्छा करता है, बहुत ही हेल्दी है हार्ट हार्ट के लिए। आँखों की रोशनी के जो है उसको बढ़ाता है और बहुत सारी इसके फ़ायदे होते हैं। तो चलिए आज हम आपको इसको गमले में उगाकर दिखाएंगे और उसमें फ्रूटिंग भी आपको दिखाएंगे। दोस्तों ये देखिए, ये इसके बीज हैं और ये बीज हम पहले ट्रे में लगाएंगे। जब ये अंकुरित हो जाएंगे तब हम इसको शिफ्ट करेंगे गमले में और इन बीजों को हम इस ट्रे में लगाने वाले हैं। दोस्तों ये देखिए, कुछ दिनों के बाद, ये लगभग 20 दिन के बाद जो बीज होते हैं वो इस तरीके से हो गए हैं। वैसे अगर आप डायरेक्ट इसको गमले में बो देंगे तो ये और भी जल्दी तैयार हो जाते हैं, लेकिन हमारे पास गमले नहीं थे उस समय खाली, तो हमने इसमें लगा दिया था। ये देखिए, कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट के मिक्सचर में हमने लगाया था। तो इसको हम यहाँ पर गमले में शिफ्ट करेंगे। उसके लिए देखो मिट्टी है वो हमने ली है और एक पार्ट उसमें वर्मी कंपोस्ट मिलाई है, बाकी नॉर्मल मिट्टी है। दोस्तों इनके बीजों को आप अक्टूबर से लेकर दिसंबर के प्रथम सप्ताह तक आसानी से गमले में डायरेक्ट बुआई कर सकते हैं। और जो ये फसल होती है ये मुश्किल से दो महीने चलती है, यानी आप जो इस बुआई करेंगे इसकी बीजों की डायरेक्ट अगर मिट्टी में, तो ये बहुत ही जल्दी, मतलब चालीस दिन के आसपास आपको फ्रूटिंग मिल जाएगी इसमें और लगातार जो है फ्रूटिंग मिलती रहती है। अगर आप इसको अच्छे से न्यूट्रिएंट देते रहेंगे तो ये दो से ढाई महीने तक इसमें आपको फल मिलते रहेंगे। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो हमने शिफ्ट किया था गमले में वो पौधा इस तरीके से कुछ हो गया है। इसकी हमने ज़्यादा केयर नहीं की थी। ये देखिए, इसकी जो पत्तियां थीं वो हल्का हल्का सिकुड़ गई थी, लेकिन जो नई पत्ती है वो अच्छी निकल रही हैं। जब टेम्परेचर थोड़ा 20 डिग्री के आसपास होता है तब इसकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से चलती है और इसीलिए इसको रबी के मौसम में यानी अक्टूबर से लेकर आप इसको फरवरी तक की आराम से बो सकते हैं, लगा सकते हैं। लेकिन फरवरी से पहले पहले ये अगर फसल ख़त्म हो जाती है तो ज़्यादा अच्छा रहता है। जैसे ही धूप पड़ना स्टार्ट होती है तो धूप में इसके जो पत्ते हैं वो ख़राब होने लगते हैं और फल भी अच्छे नहीं आते। दोस्तों ये देखिए, अब इसको हमने 12 इंच के गमले में शिफ्ट किया है और इस गमले में हमने अच्छे से जो सॉइल मिक्सचर था उसको मिलाकर शिफ्ट कर दिया है। अब इसमें हम हल्की वाटरिंग करेंगे, बहुत ज़्यादा पानी इसको ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन इसमें नमी बनी रहनी चाहिए मिट्टी में, तभी ये अच्छा प्रोडक्शन देती है। तो ये देखिए, हमने पानी इसमें दे देते हैं और उसके बाद थोड़ा सा हम इंतज़ार करेंगे। जैसे ही पानी पूरा सोख जाएगा तब यहाँ पर हम कुछ सूखी हुई घास जो है वो यहाँ पर नीचे पौधे के पत्तियों के नीचे डाल देंगे, क्योंकि जब ये पानी देते हैं हम और इसकी पत्तियाँ पानी में टच होती हैं मिट्टी में, गीली मिट्टी में, तो पत्तियों में फंगस लगने का डर रहता है और जो फल निकलेंगे वो भी उसमें भी फंगस लग जाएगा।
दोस्तों ये देखिए अभी लगभग 25 दिन हो चुका है इसको हम शिफ्ट किए हुए और ये देखिए यहाँ पर फल बनना स्टार्ट हो चुके हैं। दोस्तों इसका बीज बीज भंडार की शॉप पर आसानी से मिल जाता है और 80 से 90 रुपये का 10 ग्राम का पैकेट मिलता है। तो अगला जो वीडियो आएगा दूसरे चैनल पर उसमें पूरी हम इसकी खेती बताएंगे, तो उसमें पूरी जानकारी देंगे, तो आप चाहें तो वहाँ से भी वो देख सकते हैं। और ये देखिए इसमें जो मिट्टी है वो हल्की नम है, यानी इसमें मॉइस्चर बनाए रखना होता है, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं देना है आपको, पानी ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करनी है, नहीं तो ये पौधा ख़राब हो सकता है या इसमें जो फ्रूट आएंगे वो ख़राब हो जाएंगे। तो नमी हल्की बनाए रखें, आपको आगे दिखाते हैं। अब देखिए दोस्तों लगभग इसमें 40 दिन के बाद इस तरीके से जो फ्रूटिंग है वो होने लगी है। एक एक पौधे में पाँच पाँच छः छः जो है फ्रूट लगते हैं और बहुत ही लंबे फ्रूट लगते हैं। लगभग इनका वज़न डेढ़ से दो किलो तक हो जाता है आसानी से। तो इस तरीके से आप भी लगा सकते हैं। अभी लगाने का बहुत ही अच्छा मौसम चल रहा है। दोस्तों एक राय हम आपको देना चाहेंगे कि आप इसको डायरेक्ट जो गमला होता है उसमें बीज को लगाएं, इसको नर्सरी तैयार करके ना लगाएं, इसमें थोड़ा समय बढ़ जाता है नर्सरी तैयार होने में और उसके बाद जब हम शिफ्ट करते हैं तो थी-, थोड़ा धीरे से पौधा बढ़ता है। लेकिन अगर आप इसको डायरेक्ट मिट्टी का जो मिक्सचर है वो अच्छा बनाएं, उसमें वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद अच्छी मात्रा में मिलाएं और तब आप उसके बीजों की बुआई डायरेक्ट कर दें तो ये बहुत जल्दी से ग्रोथ करता है। और शिफ्ट करने से थोड़ा सा इसको शौक लगता है, इसलिए हल्का सा ये 10-15 दिन ज़्यादा ले लेता है समय, उसके बाद इसमें फ्रूटिंग स्टार्ट होती है। अगर आप डायरेक्ट लगाएंगे इसको तो आप देखेंगे कि 40 से 45 दिन में आपको फ्रूटिंग जो है बहुत अच्छी मिल जाएगी। और ये देखिए उसी गमले में लगा हुआ है, तो इस तरीके से गमले में भी आप फ्रूटिंग ले सकते हैं। 12 इंच के पॉट में आसानी से फ्रूटिंग कर देता है। और बस आपको ध्यान रखना है कि मिट्टी में ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करनी है। जब भी पानी देना है हल्का पानी देना है और पेड़ के नीचे से देना है, यानी पत्तियां हल्का हटा के आप हजारे से पानी दें तो बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग आप ले पाएंगे। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों को भी शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।